इटा पुलीस को बड़ी सफलता मिली है थाना पिलू आक्षेत्र में हुए आलू के पैकेट से भरे ट्रक लूट की घटना का सफल अनावरन छेशाते लुटेरें ने पुलेस मुट भेड में गिरफतार हुए है लूटा गया ट्रक में 645 बोरे आलू कीमत करीब 45 लाक रुपए तदा 44,500 रुपए नदी घटना में प्रयुकत एक 4 परिया वहान और 6 अवे तमन्चे 10 जिन्दा और 9 खोका कार्तूज परामत किये गये है दिनांग बाई सितंबर को वादि सिप्रेम शंकर उपर नीरज पुत्र रूम सिह निवासी ग्राम दोर्रा प्रेम नगर थाना पाले मुखीम पोर जन्पदा लिकर द्वारा थाना पीलोवा पर सुचना दी गई कि दिनांग 21 सितंबर को वे अपने 14 ट्रायर ट्रक में 645 पैकेट आलो के लोड कराकर अलीगर से कानपुर जा रहे थे वहीं पीलोवा क्षेत्र में जीटी रोड पर एक सफित रंग की सफारी गाड़ी पर सवार चार अग्यात विक्तियों ने उसके ट्रक को और टेक करके ट्रक रुक्वालियार उसे और परीचालों को वहीं उत रिषे वह पुलीस अधिक सटीम और सवयम गटना स्थाल के लिए रवान है तथा अपर पुलीस अधिक सट्रक अपराद श्रित्र अधिकारी सदर क्रायम ब्राश की स्क्वाड तथा स summertime के अठिक्त प्रभारी में दुक्या होत्वाली देहात को रवान होना किया गया 24 सितंबर को करीब साड़े 10 बजे पुलिस टीम द्वारा तोरित कारिवाय करते हुए गटना का मात 36 घंटे के अंदर ही अनावरण किया गया और लूटा गया ट्रक 645 सितंबर को दिन बंद स्कूल के पास अरीगर जोड से बाबर पुर जानेवर रास्ते पर बंद पड़े बट्टे के पास से फुलिस मुद्भिड के बाद गिरफतार किया गया है पुष्टाज में गिरफतार अभियुक्तो द्वारा बतायागे कि उन्होंने अपने अन्य फ्रहर साथियों के साथ मिलकर 21 सितंबर को थाना से कंद्रावुद क्षेत्र में एक धावे पर ट्रक की रेकी कर पीछा करते हुए इस आलुज जिवरे ट्रक को थाना पीलाक शेत इस मामले में विविन धाराव के तहट मामला पंजिकृत किया गया है साथ सर्विलांस टीव और ठाना पीलुगा को त्वाली देहात और अन्य थानों की पुलिस टीम हो जारत एक ठाना पीलुगा चेत्र में 22 सितंबर को 645 बोरी आलुज लदे ट्रक को हाईवे पे ढूटने वाले गैंग से संब्दी 6 अरुपनों को गिरफदार किया गया है किनके पास से भारी माकरा में तमन्चे डालुज के अलावा उन्टा गया ट्रक 645 बोरी पुड़ा आलुज लदा था वो माल बरामत हुआ है 45 अरुपे जो उस ट्रक में मालिक द्वारा रखी गई थी वो भी बरामत हुई है जो हैकना में इस्टेमाल चार भाहिया वाहन का बजमा संद्वारा वो वाहन भी बरामत हुआ है यह सभी आरुपी जो गिरफदार हुए हैं अत्यान साथिर किस्म के अपराती है और पूरुप में यह जनपद एटा के अलावार कास गंज यह दूसरे आने जनपदों में भी हाईवे पे इस तरह की ट्रक में उट्यार ने गंभीर वार्दात मुसामित रहे हैं इनका लंबा अपराती की टिहास भी है और यह बहुत संगठित गिरो है जो हाईवे पे इस तरह के अपरात कहता रहा है इनसे पूश्टाश के बाद इनके फुशने अपराती साथियों के वारे में जानकारी मुदी है जो अभी कुश लोग फराद हुए हैं इनको जल्दी ही परात अपराती पुलिस टीम गिरफतार करेगी और फिर इनको अंतिम निस्कास तक अंतिम अंजाम तक हुच जाएगा यह परामद आलू जो कान को तेरिये जा रहा था अली गड़ से और फ्रक पुरा गुटा हुआ सामान था इसकी अनुमानिक कीमत 45-50 लाग रुपए की बताई गई है